हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है सतविंदर और आज हम डिस्कस करेंगे post office की एक और बहुत ही बेहतरीन स्कीम के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे post office की NSC scheme के बारे में, जिसको हम national saving certificate भी बोलते हैं। बहुत सारे लोग आरडी, post office की फिक्स्ड डिपॉजिट यानी FD, पीपीएफ, इनके बारे में ज़्यादा इसमें इन्वेस्ट करते हैं या इनके बारे में ज़्यादा सुना होगा, लेकिन जो NSC है, national saving certificate है, ये इनसे कहीं भी पीछे नहीं है। जो इसका आपको इंटरेस्ट मिलता है और जो इन्वेस्टमेंट के बाद आपको टोटल अमाउंट मिलती है, वो अमाउंट बहुत सारी post office की बहुत सारी स्कीमों से ज़्यादा है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि national saving certificate का खाता कौन-कौन खुलवा सकता है, इसको खुलवाने का प्रोसीजर क्या है, क्या-क्या हमारे डॉक्यूमेंट लगेंगे, फॉर्म कैसे भरेंगे और कितने से खाता खुलेगा, मिनिमम या मैक्सिमम हम इसमें कितने रुपए जमा करवा सकते हैं, अगर हमें इस स्कीम में बीच में पैसे चाहिए तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं। इसके अलावा हम इसमें देखेंगे कि टैक्स रिबेट हमें इसमें मिलती है या नहीं, और हम इसको लास्ट में कंपेयर करेंगे जो post office की fixed deposit scheme है उससे। तो चलिए जानते हैं post office की NSC यानी national saving certificate के बारे में सब कुछ। National saving certificate यानी NSC, यह भी post office की अन्य स्कीम की तरफ जो ज़्यादातर स्कीम है ये पाँच साल की स्कीम है। तो आप सोच रहे होंगे, इससे पहले हमने वीडियो करी थी post office की fixed deposit की, उसमें भी एक पाँच साल की FD थी। तो पाँच साल के लिए हम उसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और पाँच साल के लिए हम इसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोनों में डिफरेंस क्या है और इन दोनों में से सबसे ज़्यादा हमें पैसा किस में मिलेगा, ज़्यादा इंटरेस्ट किसका है, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे हम एक एक करके। सबसे पहले जान लेते हैं कि national saving certificate यानी NSC कौन-कौन खुलवा सकता है। जो national saving certificate है ये भारत का कोई भी सिटीजन, कोई भी भारतीय इसको खुलवा सकता है। जिसकी एज 18 से ऊपर हो चुकी है वो अपना खाता खुद ऑपरेट कर सकता है, मतलब उसके नाम से खुलेगा और वही उसमें पैसे जमा कर सकता है, निकाल सकता है। इसके अलावा जिसकी उम्र 18 से कम है वो भी खाता खुलवा सकते हैं, उनके नाम से भी खाता खुल जाएगा, लेकिन उसको जो ऑपरेट करेगा वो उसके माता-पिता करेंगे या गार्जियन। गार्जियन मतलब कि जो उसकी देख रेख कर रहे हैं तो वो उसको ऑपरेट करेंगे। इसके अलावा ये खाता हम खुद अकेले खुलवा सकते हैं या दो या तीन मिलके भी इस खाते को खुलवा सकते हैं, तीन से ज़्यादा मिलके इसको नहीं खुलवा सकते। यानी कि जो जॉइंट अकाउंट खुलेगा वो मैक्सिमम तीन, मैक्सिमम तीन परसेंट ही मिलके ये जॉइंट अकाउंट खुलवा सकते हैं। तो ये खाता खुलवाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले आप ये खाता हज़ार रुपये का मिनिमम खुलता है, तो इसलिए आपके पास हज़ार रुपये होने चाहिए। उससे ज़्यादा इसके ऊपर कोई लिमिट नहीं है, मैक्सिमम लिमिट, आप कितने ही रुपए का ये खाता खुलवा सकते हैं हज़ार से। लेकिन एक शर्त ये है कि जितने का भी आप खाता खुलवाएंगे वो सौ का मल्टीपल होना चाहिए। मतलब कि ये नहीं होगा कि दो हज़ार पाँच सौ दस रुपये का खाता खुल जाएगा, ये हमेशा सौ के मल्टीपल में खुलेगा, जैसे हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, लाख, दो लाख, तो ऐसे खुलेगा।
तो आपको जितने का भी खाता खुलवाना है तो वो पैसे लेंगे, post office जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक अकाउंट ओपनिंग फॉर्म दिया जाएगा, जो एक सिंपल सा फॉर्म है वो आप भरेंगे। और इसके लिए जो डॉक्यूमेंट चाहिएंगे, आपकी कोई भी दो आईडी और दो फोटो इसके लिए काफ़ी है आपके अकाउंट खोलने के लिए। जो फॉर्म है उस ये post office की जितने भी स्कीम्स है सबके लिए कॉमन फॉर्म होता है, उसमें कुछ नहीं होता, आपका नाम भरना होता है, आपको ये बताना होता है आप कौन सी स्कीम का खाता खोलना चाहते हो। उसके अलावा पूछा जाता है कि आप ये खाता सिंगल खोलना चाहते हो, जॉइंट खोलना चाहते हो, आपका एड्रेस आ जाता है, आपके साइन आ जाते हैं। तो सिंपल सा फॉर्म है, आसानी से आप भर सकते हो। फॉर्म भरने के बाद आपका खाता खुल जाता है। तो पहले क्या होता था, पहले जो भी national saving certificate या NSC में इन्वेस्ट करता था उसको एक सर्टिफिकेट मिलता था, उसको एक सर्टिफिकेट मिलता था जैसा कि इसके नाम में भी है। लेकिन अब 2016 के बाद ये चेंज कर दिया गया है। अब सर्टिफिकेट की जगह जैसे आपको पासबुक मिलती है किसी भी बैंक में या post office में, तो आपको सर्टिफिकेट की जगह national saving certificate की पासबुक ही मिलेगी। और ये खाता आप कितने भी खुलवा सकते हो, ऐसा नहीं कि एक बंदा एक ही खाता खुलवा सकता है, कितने भी खुलवा सकते हो। तो जितने भी आप खाते खुलवाओगे उतनी आपको पासबुक इसकी मिल जाएंगी। और ये खाता जैसे कि आपको पता है पाँच साल का है। अगर हमें पाँच साल से पहले पैसे चाहिए तो national saving certificate में प्रीमेच्योर क्लोजर की कोई भी रूलिंग नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आप पाँच साल से पहले इस खाते को आप बंद करवा ही नहीं सकते। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, एक जो post office की FD स्कीम है पाँच साल के, उसमें आप इसको पाँच साल से पहले बंद करवा सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपको बीच में पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है तो आप FD करवाइए, क्योंकि ये पाँच साल से पहले बंद नहीं होगा। ये कुछ एक केस हैं जिसमें ये बंद हो सकता है। वो केस क्या है, भगवान ना करे कुछ मिस हैपनिंग हो जाए और जिसने ये खाता खुलवाया उसकी डेथ हो जाए, तो उस केस में ये पाँच साल से पहले बंद हो सकता है। इसके अलावा अगर ये खाता किसी ने प्लेज करवा रखा है तो उस केस में भी ये पाँच साल से पहले बंद हो जाएगा। प्लेजिंग के केस में ये बंद हो सकता है, हम आगे चल के देखेंगे कि प्लेजिंग आखिर होती क्या है। और तीसरा केस है कि अगर कोई कोर्ट का ऑर्डर ले आए तब ये ये खाता पाँच साल से पहले बंद हो सकता है। इसके अलावा ये पाँच साल से पहले ये खाता बंद नहीं होगा। अब देखते हैं कि इसमें कितनी interest rate है। तो अब जो हाल फिलहाल में एक अप्रैल से जो नई interest rate आई है post office की, उसके हिसाब से NSC की जो interest rate है वो 6.8 है। और इसमें जो इंटरेस्ट होता है वो आपका एनुअली कंपाउंड होता है। एनुअली कंपाउंड का मतलब क्या होता है कि जब आपने खाता खुलवाया, मान लीजिए आपने एक लाख रुपए का खाता खुलवाया, तो एक साल के बाद आपका जो ब्याज होगा वो आपके इसी NSC अकाउंट में चला जाएगा और अगले साल इस ब्याज पे भी ब्याज लगेगा। मतलब हर साल आपका ब्याज जुड़ेगा और उस पे ब्याज पे ब्याज लगेगा। लेकिन जो post office की fixed deposit scheme थी जो पाँच साल की थी, उसमें ऐसा नहीं था। उसमें क्या था, जो ब्याज था वो आपको एक साल के बाद मिल जाता था, मतलब कि आप उसमें एक साल बाद अपना ब्याज ले सकते हो। लेकिन उसमें एक साल के बाद कोई ब्याज के ऊपर ब्याज नहीं मिलता था। अगर आप वो एक साल के बाद नहीं लेते हो fixed deposit scheme में इंटरेस्ट जो आपका ब्याज बना हुआ है, तो उस पर कोई एक्स्ट्रा ब्याज नहीं लगेगा। लेकिन NSC जो national saving certificate है, इसमें ये फैसिलिटी है कि आपको ब्याज नहीं मिलेगा, आपके अकाउंट में वो ब्याज जुड़ता रहेगा, उस ब्याज पे ब्याज मिलता रहेगा। post office की fixed deposit scheme जो पाँच साल की है उसमें और national saving certificate NSC में ये और एक डिफरेंस है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपको कौन सा, कौन सी चीज़ चाहिए। अगर आपको हर साल ब्याज चाहिए तो आप फिक्स्ड डिपॉजिट में इन्वेस्ट कीजिए, अगर आपको ब्याज नहीं चाहिए हर साल, आपको ब्याज भी ब्याज चाहिए तो आप national saving certificate में इन्वेस्ट कर सकते हैं। हम आगे कैलकुलेट करके देखें कि कितने रुपए इन्वेस्ट करने पर आपको national saving certificate में कितने मिल रहे हैं और फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो उस केस में आपको कितने मिलेंगे, दोनों को कंपैरिजन करके देखेंगे किसमें आपको ज़्यादा मिलेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं प्लेज की, जो हम, हमने पहले डिस्कस किया था कि प्लेजिंग के केस में ये पाँच साल से पहले भी क्लोज हो सकता है। तो ये आखिर प्लेजिंग है क्या? क्योंकि post office इस अकाउंट में कोई लोन नहीं देता, लेकिन अगर आप इस अकाउंट के बेस पे बैंक से लोन लेना चाहते हैं तो बैंक आपको इस अकाउंट के बेस पे लोन दे सकता है। तो उस केस में क्या होता है, हमें ये अकाउंट प्लेज करवाना होता है। तो सीधे अगर साधारण शब्दों में कहें तो हमें ये खाता बैंक के पास गिरवी रखना होता है। अगर आपने बैंक के पैसे लौटा दिए तो आपका ये खाता आपके नाम हो जाएगा। अगर आप वो बैंक के जो आपने लोन लिया था आप लौटा नहीं पाए तो आपने क्योंकि बैंक के पास गिरवी रख रखा है, तो बैंक क्या करेगा, जैसे ही उस लोन की जो टेन्योर है, जितने सालों का आपने लोन लिया था वो कंप्लीट हो जाएंगे, तो वैसे ही बैंक क्या करेगा, post office आएगा और आपके जो अकाउंट में जितने पैसे हैं वो बैंक को मिल जाएंगे और उससे आपका लोन चुकता कर दिया जाएगा। तो प्लेजिंग का अर्थ ये है। तो पाँच साल से पहले अगर वो बैंक आ जाता है post office के पास वो अकाउंट क्लोज करवाने, तो उस केस में आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा। अब बात करते हैं post office के NSC यानी national saving certificate के कुछ और फीचर्स के बारे में। Post office national saving certificate में आपको नॉमिनेशन की फैसिलिटी देता है, आप इसमें अपना नॉमिनी ऐड करवा सकते हैं कि मान लीजिए अगर आपके बाद ये पैसे किसको मिले, कोई मिसहैपनिंग हो जाती है तो आप उसमें नॉमिनी ऐड करवा सकते हैं। इसके अलावा post office आपको ये अकाउंट को एक post office से दूसरे post office ट्रांसफ़र करवाने की भी फैसिलिटी देता है। अब बात आती है कि national saving certificate यानी NSC में जो हमने पैसा इन्वेस्ट कर रखा है क्या वो टैक्स फ्री है? बिल्कुल, जैसे post office के कई ऐसे खाते हैं जिस पे आपको टैक्स रिबेट मिलती है डेढ़ लाख रुपए तक की एसटीसी के अंडर, वैसे ही NSC में जो आपने पैसा इन्वेस्ट कर रखा है उस पे भी आपको डेढ़ लाख तक की टैक्स रिबेट मिलेगी। तो ये भी एक बढ़िया ऑप्शन हो सकता है अगर आप टैक्स बचाना चाहते हैं। तो अब आइए कैलकुलेट करके देखते हैं कि NSC पे हमें कितने पैसे जमा करने पर कितने मिलेंगे, और साथ ही हम कैलकुलेट करके देखेंगे कि जो फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम है उस पे आपको कितने पैसे मिलेंगे, और दोनों को कंपैरिजन करके देखेंगे किसमें आपको ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करके देखते हैं NSC यानी national saving certificate में कितने पैसे जमा करने पर हमें कितने पैसे मिलेंगे। मान लीजिए हम इस स्कीम में एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं। अगर हम इस स्कीम में जैसे कि आप देख रहे हैं एक लाख रुपए जमा करते हैं तो आपको टोटल इंटरेस्ट मिलेगा अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये, और ये है सिक्स पॉइंट एट इंटरेस्ट के हिसाब से। तो टोटल अमाउंट जो आपकी बन जाएगी पाँच साल बाद वो मिलेगी आपको एक लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये। तो इस हिसाब से अगर आप ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कम इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो खुद कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि आपको कितना मिलेगा। हम देखते हैं कि सेम अमाउंट अगर हम post office की फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल वाली में, तो हमें कितने पैसे मिलेंगे। तो आइए देखते हैं।
मान लीजिए यहाँ पे भी हम एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो जैसा कि आप देख रहे हैं, क्योंकि जैसा हम पहले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, चार टाइप की फिक्स्ड डिपॉजिट यानी FD होती है post office में। तो ये एक, तो ये एक, दो, तीन और पाँच साल की जो फिक्स्ड डिपॉजिट है उसका इंटरेस्ट दे रखा है। तो हमें कंपेयर करना पाँच साल वाली का, तो पाँच साल में आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो मिलेगा चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास, और वहाँ पे हमें लगभग साढ़े अड़तीस हज़ार के आसपास इंटरेस्ट मिल रहा था। यहाँ हमें इंटरेस्ट मिल रहा है चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास, और पाँच साल के बाद जो हमारी अमाउंट हो जाएगी वो हो जाएगी एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास। लेकिन यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है, जो हमें इसमें फिक्स्ड डिपॉजिट में इंटरेस्ट है वो हर साल मिलता है, तो उसको हम आगे री इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, तो वहाँ से भी हमें इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिल सकता है। तो अगर आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट FD के बारे में तो कंप्लीट वीडियो देख लीजिए जो चैनल पे है। और अगर हम सीधा सीधा देखें तो NSC यानी national saving certificate में हमें ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है फिक्स्ड डिपॉजिट के बजाय। तो ये था post office की NSC यानी national saving certificate के बारे में सब कुछ। तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आपको इस स्कीम से कोई रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना है। इसके अलावा हमने जो post office की फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम है और post office की एमआईएस स्कीम और सुकन्या स्कीम के ऊपर डिटेल वीडियो बना रखा है, अगर आप उनमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डिटेल वीडियो देख लीजिए। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि और भी ऐसी ही शानदार वीडियो आगे आने वाली है जो आपको हेल्प कर सकती है आपके इन्वेस्टिंग में और आपकी सेविंग स्कीम्स में। धन्यवाद।